हेलो दोस्तों, मैं Ashwini Sharma स्वागत करता हूं आपका अपने यूट्यूब चैनल में। और आज का लेक्चर जो है मैंने डिमांड पर स्टार्ट किया है। स्टील स्ट्रक्चर के मैंने काफ़ी लेक्चर्स आप लोगों को पढ़ाए हैं, लगभग सारे न्यूमेरिकल टॉपिक्स मैंने कवर कर दिया था। थ्योरेटिकल टॉपिक में कुछ टॉपिक बच जा रहे थे, जिसमें से रूफ ट्रस एक इंपॉर्टेंट टॉपिक था। ठीक है, मैंने कई बार लोगों को सलाह दी थी कि इसको आप इजीली पढ़ सकते हैं, चाहे आप बुक से थोड़ा बहुत इसकी थ्योरी पढ़ लें या फिर नोट्स से पढ़ लें, लेकिन फिर भी डिमांड लगातार आ रही है, जिस वजह से मैं ये लेक्चर अपलोड कर रहा हूँ। इसमें मुझे बहुत कुछ ऐसा समझाने वाला नहीं है, डायग्राम की ज़रूरत ज़्यादा है, लेकिन थ्योरेटिकली इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि एग्जाम में आता है। ठीक है, तो चलिए इसको वन बाई वन हम चीज़ों को थोड़ा समझ लेते हैं। लेक्चर बहुत छोटा सा है, लेकिन इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि एग्जाम में अगर आया तो ये आपको पूरे नंबर देके जाएगा। ठीक है, तो सबसे ज़रूरी चीज़ जो मैं Steel Roof Trusses के बारे में बता दूं, तो आप लोगों ने ट्रस को मैकेनिक्स में भी पढ़ा होगा, शुरू में बहुत मैकेनिक्स में पढ़ा होगा कि ट्रस क्या होता है। एक ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर होता है, एक इस टाइप से ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर है। यहाँ पर एक चीज़ का विशेष ध्यान दीजिएगा आप लोग, DSMS अगर आप पूरा पढ़ भी चुके हैं तो प्लीज़ एक बार जो मैंने इसका प्रैक्टिस करवाया है, तीन प्रैक्टिस के लेक्चर हैं इसमें, जिसमें मैंने एक पिछले साल के पेपर सॉल्व करवाए हैं, उनको आप ज़रूर देख लीजिएगा। ठीक है, उनमें आपके काफ़ी सारे डाउट्स क्लियर करने वाले क्वेश्चंस हैं, और उनको देखने के बाद अगर भी किसी का डाउट नहीं क्लियर हो रहा है तो इसका मतलब या तो उसने देखा नहीं, वो झूठ बोल रहा है, और या तो एकदम ही अनपढ़ है। तो इसलिए प्लीज़ उसको, उन लेक्चर्स को देखिए, उसमें बहुत सारे डाउट क्लियरिंग क्वेश्चन है, और थ्योरेटिकल में क्या आता है उससे आपको इससे आइडिया भी मिलेगा। सारा पढ़ने के बाद अगर एक बार जिसने, अगर आप इन केस कोई लेक्चर स्किप भी कर गए, आपका कंप्लीट नहीं हुआ, तो पहले उन दोनों को अगर आपने जो DSMS का पार्ट वन और पार्ट टू लेक्चर नहीं, पार्ट वन पार्ट टू करके प्रीवियस ईयर पेपर के नाम से होगा वो जो वीडियो होगा, उसको ज़रूर देख लीजिए। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले इनको हम देखते हैं कि आप ट्रस के बारे में बात कर रहे थे, तो ट्रस क्या होता है, एक ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर होता है। ट्रायंगुलर स्ट्रक्चर होता है जिनके ऊपर हम लोग ये कब बनाया जाता है, जब ढालू छतें बनानी होती हैं। ठीक है, अब ढालू छतें ऐसी क्यों बनाई जा रही हैं छतें भाई, इस टाइप की छत बनाने का क्या रीज़न, जब भी हम लोग इस टाइप की छत बना रहे हैं तो इनका क्या रीज़न है, इनका रीज़न है कि देखिए क्या क्या इसके पीछे का बेसिक रीज़न है। और जो मैं आपको बता रहा हूँ ना, वो चीज़ आपके बुक में बहुत कम मिलने वाली है। बुक की मैं मदद लेता हूँ, लेकिन मैं जो मेन कॉन्सेप्ट अगर वो बता रहा हूँ, आपने अपनी कॉपी में लिखा, तो आजकल तो कॉपियाँ कैसे चेक हो रही हैं आप जानते हैं, लेकिन कोई अगर आपकी कॉपी पढ़ लिया तो समझिए वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएगा आपसे। ठीक है, तो इसलिए ध्यान से समझिए इन चीज़ों को कि क्या मैं समझाना चाह रहा हूँ आपको। ठीक है, सबसे पहले Steel Roof Trusses में ट्रस एक तरह का फ्रेम स्ट्रक्चर होता है। फ्रेम स्ट्रक्चर का मतलब होता है कोई भी संरचना जो इस तरह से मेंबर से मिलकर बनी है उनको फ्रेम कहते हैं, ठीक है। अंतर केवल इतना है कि फ्रेम किसी भी प्रकार और आकार के हो सकते हैं, लेकिन ट्रस निश्चित रूप से त्रिभुजाकार ही होता है। इस चीज़ का विशेष ध्यान रहे कि ट्रस हमेशा त्रिभुजाकार होता है। ये जो नोट्स में, ये जो मैं पढ़ा रहा हूँ वो लाइनें सारी मैं नोट्स में लिख करके इनको दिलवाया था आप लोगों को, ठीक है। तो इनको ध्यान समझिएगा। लेकिन ट्रस निश्चित रूप से त्रिभुजाकार होता है। स्टील रूफ के लिए इनका प्रयोग करने का मुख्य कारण है इनका बड़ा पार्ट पर भी प्रभावी होना। एक चीज़ जान लीजिए, जब भी हम लोग बड़े पार्ट पर प्रभावी होने की बात करते हैं ना, तो देखिए आरसीसी की छत बहुत बड़े बड़े स्पैन पर नहीं चल सकती। इसको इस डायग्राम के हिसाब से आप समझिए। देखिए ये ट्रस है, ट्रस पर पूरा लोड आ रहा है दोनों तरफ से, इनके चादरों पर पूरा ऊपर का लोड आएगा और इन लोड की वजह से ये ट्रस में जो ये टेंशन है इसका, जो सपोज करिए ये इसका इतना बड़ा स्पैन है, ठीक है, ये दोनों तरफ काफ़ी बड़ा इसका स्पैन है और इस स्पैन पर इस समय क्या आ रहा है, एक तरह का तनाव आ रहा है और तनाव की वजह से देखिए कितना भी लंबा मेंबर रहे तो प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि तनाव में प्रॉब्लम तब होती है जब या तो कंप्रेशन आए या तो देखिए बेंडिंग आए। प्रॉब्लम तब होती है जब या तो कंप्रेशन आए और बेंडिंग आए। अब देखिए जब ये ऐसे सीधी छत होती ना तो इसमें आता क्या बताइए, इसमें आती बेंडिंग। तो ये ज़्यादा बड़ा स्पैन जब हम करते हैं तो आप जानते हैं बेंडिंग का formula W L square by eight होता है, यानी एल बढ़ने से मोमेंट बहुत तेज़ बढ़ता है और खतरा बढ़ने लगता है। लेकिन टेंशन मेंबर की जो स्ट्रेंथ होती है वो उसके लंबाई पर बहुत कम ना के बराबर डिपेंड करती है। इसलिए हमेशा ध्यान रखिएगा जब भी आप ट्रस बनाने का मेन रीज़न क्या होता है, क्योंकि ये जो इसका स्पैन होता है वो काफ़ी बड़ा होता है और उसी स्पैन, बड़े स्पैन पर भी छत बनाई जा सके, इसलिए हम लोग ट्रस का यूज करते हैं, ठीक है। तो आपने अंतर बेसिकली इन दोनों में देख लिया कि अंतर क्या होता है, क्योंकि ट्रस पर आता है, इस ट्रस पर आता है दोनों तरफ से टेंशन, और जबकि इसमें क्या आती है, इस पूरे इस बीम में क्या आती है, होती है बेंडिंग। तो इस वजह से बड़े स्पैन पर प्रभावी कौन होगा, ट्रस होगी। बड़े स्पैन पर हमेशा कौन प्रभावी होगा, ट्रस होगी। ये चीज़ आपको समझ में आ गया होगा पूरी तरीके से। तो चलिए इसको पहले पढ़ लेते हैं इसमें, ठीक है। फटाफट इन्हीं चीज़ों को हम लोग पढ़ लेते हैं। क्या लिखा है देखिए ज़रा ध्यान से, लिखा है इसमें कि इनका प्रभावी होना, यहाँ तक मैं पढ़ दिया था। यदि किसी बड़े कारखाने या वर्कशॉप के लिए आरसीसी या अन्य किसी व्यवस्था का प्रयोग किया जाए तो इनके अधिक मोमेंट है वो, वो थोड़ा लिखने में मिस्टेक है, मोमेंट व डिफ्लेक्शन के कारण विफल हो जाने की संभावना होती है। जबकि स्टील ट्रसेस पर बेंडिंग मोमेंट के स्थान पर टाई में टेंसाइल स्ट्रेस उत्पन्न होते हैं, जो बड़े से बड़े स्पैन के लिए भी प्रयोग किए जा सकते हैं। इसका डायग्राम बना के मैंने ये चीज़ समझा भी दी है। ये सब समझाने के लिए क्वेश्चन क्या आएगा, उसमें क्या आपको लिखना है वो डिपेंड करेगा इन सब चीज़ों को सम-, अब मान लीजिए केवल इतना पूछता है कि स्टील ट्रस क्या होती है, आरसीसी की तुलना में इनका ज़्यादा प्रयोग क्यों किया जाता है, ज़्यादा का मतलब बड़े कर कारखानों में, तो बताएंगे आप, क्योंकि आरसीसी में प्रॉब्लम बेंडिंग मोमेंट की है जबकि इसमें बेंडिंग मोमेंट नहीं आता है, ठीक है। अच्छा ये भी कई बार क्वेश्चन आता है कि मतलब ये तो खैर जेई लेवल का हो गया कि बेंडिंग मोमेंट ट्रस में नहीं आता या किस पार्ट में आता है, तो केवल परलिन एक ऐसा पार्ट है जिस पर बेंडिंग मोमेंट आता है, जबकि स्पैन पर कभी नहीं आता। चलिए उसमें अभी बात करेंगे हम लोग। फिर एक चीज़ और यहाँ पर बताया है कि साथ ही आरसीसी की तुलना में बहुत हल्के भी होते हैं। आरसीसी की तुलना में हल्के होने का मतलब भाई जाहिर सी बात है वो भारी स्ट्रक्चर बनता है, हैवी होता है, और स्टील ट्रसेस स्केल्टन फॉर्म में होती हैं, फ्रेम फॉर्म में होती हैं, तो काफ़ी हल्की होती हैं, ठीक है। इसके बारे में यहाँ लिखा कि इसका प्रयोग क्या है, बहुतायत है। ट्रस के मेंबर और ज्वाइंट के बीच एक निश्चित संबंध होता है यदि ट्रस में एम मेंबर और जे ज्वाइंट हो। ये आपने फर्स्ट ईयर मैकेनिक्स में ही पढ़ा होगा, और नहीं तो जिन अब तो ट्रस का चैप्टर उठा के अलग शायद सोम में या फिर नए सब्जेक्ट से नाम इनमें जोड़ दिया गया है, लेकिन फर्स्ट ईयर में अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा तो मैकेनिक्स में भी ट्रस चैप्टर था, जिसमें मेथड ऑफ ज्वाइंट्स लगा करके आप इनको सॉल्व करते थे, ठीक है। अब तो ये चलिए ये सब तो आपने पढ़ा होगा, ये फार्मूला भी आपने पढ़ा होगा कि निश्चित संबंध होता है, और वो संबंध क्या होता है, m is equal to two J minus three. यहाँ एम नंबर ऑफ मेंबर्स हैं, जे नंबर ऑफ जॉइंट्स हैं, तो number of members is equal to two J minus three है, तो ऐसा जो ट्रस होता है वो बैलेंस ट्रस होता है। और अगर मेंबर एम से ज़्यादा है, सपोज ज्वाइंट उसमें जितने हैं टू जे माइनस थ्री आपने किया और जो आ रहा है एम वो टू जे माइनस थ्री से ज़्यादा आ रहा है, suppose M is greater than two J minus three, ठीक है, तो उसको रिडंडेंट फ्रेम कहते हैं। और अगर एम कम हो, एम जो है टू जे माइनस थ्री से देखिए यहाँ पे कम हो, तो ऐसे को डेफिशिएंट कहते हैं। डेफिशिएंट मतलब जानते हैं, डेफिशिएंसी यानी कमी को दिखाता है, मतलब मेंबर्स अगर संख्या में कम हो तो उसको डेफिशिएंट ट्रस कहते हैं, और अगर मेंबर ज़्यादा हो तो उसको रिडंडेंट ट्रस कहते हैं, ठीक है। ये ट्रस के बारे में केवल इंट्रोडक्शन था कि ट्रस क्या है, उनका प्रयोग क्यों ज़्यादा किया जाता है और उनके बीच में संबंध क्या होते हैं, ठीक है। ये आपने समझ लिया अगर, तो मैं एक एग्जाम्पल के तौर पर आप एक डायग्राम आपको ट्रस का दिखा दूँ। सबने देखा होगा, लेकिन फिर भी कुछ लोग होते हैं जो नहीं देखे होते हैं, तो ये डायग्राम उन्हीं के लिए, ठीक है। देखिए भाई, ट्रस में आप लोग जानते हैं कि ये जो पार्ट आपका है ये पार्ट टाई होता है, ठीक है, पूरा स्पैन पर लगा हुआ है। यहाँ पर जो ये पार्ट है ना, ये पार्ट देखिए, ये वाला पार्ट आपका, ये जो सीधा बिल्कुल रिज से ऊपर जाके मिला है, इसको कहते हैं किंग पोस्ट, ठीक है, किंग पोस्ट इसको कहते हैं। और ये जो सीधा पार्ट है, ये दो पार्ट जो, जो बिल्कुल सीधे सीधे हैं, जो वर्टिकल हैं और वर्टिकल हैं और जोड़े रख रहे हैं, किसको बताइए, ये किसको किसको जोड़ रहे हैं, टाई को राफ्टर से जाके जोड़ रहे हैं, ठीक है। ये जो स्लोपी सरफेस है ना, ये ढालू वाला, ये राफ्टर है, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखिएगा ये राफ्टर से किसको जोड़ रहे हैं, टाई को। तो ऐसे वर्टिकल मेंबर जो राफ्टर को टाई से जोड़े रखते हैं उनको हम लोग क्विन पोस्ट कहते हैं। और जो वर्टिकल वाला है, ये बार बार याद दिला दूं, ये वर्टिकल वाला जो सबसे बड़ा वाला है इसको किंग पोस्ट कहते हैं, किंग पोस्ट और क्विन पोस्ट, ठीक है। कई बार क्विन पोस्ट नहीं बनाया जाता है, स्पैन छोटा रहता है तो वो जो साइड साइड दो वर्टिकल हैं उनको नहीं बनाया जाता है, ठीक है। तो वैसे ट्रस को किंग पोस्ट कहते हैं। और अब जब ऐसा बनाया जाएगा जिसमें किंग पोस्ट नहीं हुआ, ज़्यादा बहुत बड़े स्पैन पर है, तो फिर क्विन पोस्ट बनाया जाएगा, कई सारे वर्टिकल वाले रहेंगे। अभी तो दो ही तीन वर्टिकल टोटल दिख रहे हैं, एक बिल्कुल बीच में, दो साइड में। और अगर और बड़ा स्पैन होता, मतलब और फैलाव होता, तो इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, इनको और दूर दूर कई सारे वर्टिकल लगाते तो वो क्वीन पोस्ट होते। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि आप ट्रस का ये वाला फॉर्म देख लिए कि ये ऐसे है पूरा, ये ट्रस आपकी बना रही है, तो एक ट्रस हुआ ऐसा, और ऐसे ही कितने ट्रस आपको डायग्राम में दिख रहे हैं। देखिए एक ये है, एक ये है, ये सब ट्रस ही हैं, सब के सब ट्रस हैं, देखिए सब ट्रस हैं आपके, ठीक है। और सब ट्रस हैं तो सारे ट्रस को ऐसे एक के पीछे एक के पीछे एक पीछे लगा करके सारे ट्रस को, और फिर उनको एक लंबी डंडी से जोड़ा गया है। ये लंबी डंडियाँ जो हैं, जैसे ध्यान समझिएगा, ये लंबी डंडियाँ जो देखिए कनेक्ट कर रही हैं, ये जो कनेक्ट कर रही हैं ट्रसेस को आपस में, ये कई सारी जो सीधी सीधी पैरेलल जा रही हैं डंडियाँ, ये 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 जो कनेक्ट कर रही हैं ट्रसेस को, ठीक है ना, इनको कहते हैं परलिन, ठीक है, परलिन। अब देखिए बाकी सब पर तो कंप्रेशन, लाइक अगर यहाँ पर समझें ज़रा ध्यान से हम चीज़ों को, तो यहाँ पर आपने मेंबर के नाम समझ लिए, अभी डायग्राम भी आता है इसका बनाने को, मैं डायग्राम भी दिखाऊंगा। देखिए अगर ये मेंबर टाई है ना तो इस पर निश्चित रूप से टेंशन आएगा, ठीक है। ये दोनों जो हैं, ये जो पार्ट है, ये दोनों, ये स्ट्रट हैं, struts are the vertical member with compressive stress, ठीक है। तो ये स्ट्रट जो होते हैं उन पर कंप्रेशन आता है, ये जो क्वीन पोस्ट किंग पोस्ट उस पर भी टेंशन कंप्रेशन आता है, अब राफ्टर पर भी आपका कंप्रेशन आता है, लेकिन परलिन एकमात्र मेंबर ऐसा है जिस पर टेंशन कंप्रेशन नहीं आके बल्कि क्या आता है, मोमेंट आता है। ये जो परलिन बने हुए हैं, जितने भी परलिन हैं, इन पर मोमेंट आता है, क्योंकि देखिए कहीं ना कहीं बीम की तरह वर्टिकली रख, मतलब हॉरिजेंटली रखे हुए हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, पार्ट्स अगर आपने समझ लिया है, थ्री डी मैंने इसलिए दिखा दिया ताकि आप समझ पाएँ चीज़ों को। कई बार इनमें देखिए पार्ट्स में और भी पार्ट्स होते हैं जो हिडन पार्ट्स हैं, जैसे अगर कई बार परलिन ऐसे बना हुआ है तो ऐसे ऐसे एक रैंडम ब्रेसिंग कर दी जाती है, ऐसे ब्रेसिंग भी कहते हैं इनको, ठीक है। ऐसे ऐसे भी कई सारे एंगल ले आकर के जोड़ दिए जाते हैं, तो ब्रेसिंग करके उनको और मजबूत बना देते हैं। तो ये एक डायग्राम था ट्रस का जो आप लोगों ने अगर समझ लिया तो अच्छी बात है, लेकिन ये नहीं बनाना एग्जाम में। एग्जाम में आपको कई बार ऐसा क्वेश्चन जरूर दे देता है कि एक ट्रस का, अब यहाँ पे क्वीन पोस्ट किंग पोस्ट नहीं बोलता है, इंजीनियरिंग ड्राइंग जब पढ़ते हैं आप तब उसमें बोलता है ऐसा, लेकिन ऐसे स्ट्रक्चर में आएगा तो बोलेगा एक ट्रस के विभिन्न भागों को दिखाते हुए एक स्वच्छ चित्र बनाइए या एक नीट या क्लीन डायग्राम बनाना होगा आपको एग्जाम में। तो उसके लिए आप देखिए क्या होगा, कैसा डायग्राम बनाएंगे आप, तो उस डायग्राम को ध्यान से समझिए। यहाँ पे डायग्राम में क्या है, सब लोग ध्यान से देखिए। यहाँ पे डायग्राम में देखिए, सबसे पहले हमने क्या किया, ये सपोर्ट वॉल है दोनों, ये दोनों सपोर्ट वॉल हैं। सपोर्ट वॉल जो बनी है उनके ऊपर देखिए आई सेक्शन रखे हुए हैं। ये जो आई सेक्शन ये बड़े वाले रखे गए हैं, देखिए ये बीम के रूप में आई सेक्शन है, ये भी और ये भी दो आई सेक्शन बीम के रूप में रखे गए हैं यहाँ पे। अब देखिए इन पर सबसे पहले टाई ले आके रख दी गई है। टाई बीम जो है इनके ऊपर देखिए ये रख दी गई है, दीवालों के ऊपर ये टाई बीम ले आकर के रख दी गई है इनके ऊपर। और ये टाई बीम किसी भी सेक्शन की हो सकती है, आई हो, एंगल हो, जैसी ज़रूरत हो वैसा टाई बीम इसके ऊपर रखा जाएगा, ठीक है। रखने के बाद देखिए उसके बाद क्या हुआ है, ऊपर से इनको इस टाई बीम को कनेक्ट किया गया। देखिए ये जो ब्लैक वाला, जो हैवी ब्लैक वाला दिख रहा है वो क्या है, वो राफ्टर है आपका। कौन सा राफ्टर? प्रिंसिपल राफ्टर है, ठीक है। प्रिंसिपल राफ्टर के ऊपर अब ये देखिए प्रिंसिपल राफ्टर के ऊपर जो ए आई सेक्शन छोटे छोटे रखे हैं, देखिए ये आई सेक्शन है, ये आई सेक्शन है और एक और ये आई सेक्शन। ये जो छोटे छोटे आई सेक्शन प्रिंसिपल, यही तो परलिन है, यही तो आगे जाके दूसरी ट्रस से मिले होंगे। देखिए, और ये प्रिंसिपल राफ्टर को यहाँ पर दिखाया ही गया। ये देखिए यहाँ पे प्रिंसिपल राफ्टर किसको दिखाया गया, तो आप समझ गए होंगे कि प्रिंसिपल राफ्टर इनमें से क्या है। ये वाले को मैंने बताया था अभी किंग पोस्ट है, तो डायग्राम आपको ये वाला बनाना है, ठीक है, जैसा मैंने अभी इसको बनाया है। इस हाइट को, ये जो हाइट है यहाँ पे देखिए, यहाँ पे ये जो हाइट है इसको राइज कहते हैं। राइज मतलब होता है उठान, मतलब टाई से लेकर के ये जो ऊपर का पॉइंट होता है जिसको उठान या रिज बोलते हैं। रिज मतलब देखिए होता है उठान, ठीक है, सबसे ऊंचे पॉइंट को रिज बोलते हैं, ठीक। और यहाँ पर रिज और राइज में अंतर है। रिज मतलब वो ऊपर का पॉइंट रिज कहलाता है, लेकिन जो हाइट होती है उसको राइज बोलते हैं, ठीक है। तो I hope ये आपको डायग्राम पूरी तरह से समझ में आया होगा। बना लेंगे आप लोग एग्जाम में, एक बार फ्री हैंड प्रैक्टिस कर लें और पार्ट्स को अच्छी तरह से समझ लिए तो डायग्राम आपको समझ में आ जाएगा। अच्छा ये बताइए, जब अब ऐसा कर दिया गया, यहाँ पर टाई बीम लग गई यहाँ पे, फिर यहाँ पर प्रिंसिपल राफ्टर लग गया, उसके ऊपर परलिन लग गई, तो परलिन के ऊपर ये जो पतली वाली है वो क्या है? ये जो पतली वाली है, अरे भाई वो चादरें हैं, मतलब कई सारी ट्रस जब लगा दी जाएगी तो उसके ऊपर चादर फिट किया जाएगा ना, ताकि वो क्या हो जाए, पूरी ढक जाए। तो इनको क्या कहते हैं हम लोग, इनको कवरिंग सीट या कवरिंग रूफ कहते हैं, जिनका यूज करके पूरी छत को ढांक दिया जाता है। ढांकने के बाद ऊपर से रिज के ऊपर एक कैप लगा दी जाती है। देखिए ये एक टाइप की कैप है, ये जो रिज के ऊपर लगा है ना इस टाइम, वो एक तरह की कैप है। उन कैप से क्या होगा, पानी अंदर नहीं जाएगा। तो लगाने से, रिज के ऊपर कैप लगाने से क्या होता है, पानी ढालू सीट से निकल करके पूरी तरह से निकल जाता है, ठीक है। अब एक परलिन से दूसरे परलिन की जो बीच की दूरी है, ये दूरी देखिए, ये इसको कहते हैं हम लोग, इस दूरी को हम लोग कहते हैं पैनल। पैनल क्या होता है, पैनलों के बीच की, सॉरी, एक, एक परलिन से दूसरे परलिन के बीच की दूरी पर चादरें रखी जाती हैं, तो उनके बीच की जगह को हम लोग पैनल कहते हैं, ठीक है। तो आप लोग ये सब समझ गए होंगे कि ये, ये मैंने यहाँ नीचे लिख भी दिया है, यहाँ पर देखिए लिखा है, यहाँ पे कि generally asked for five marks in exam, generally asked for five marks in exam. यहाँ पर लिखा ना डिटेल डायग्राम ऑफ ट्रस, और यहाँ पर मैंने ये भी लिख दिया है कि एग्जाम में ये लगभग पाँच नंबर का पूछा जाता है कि बना के डायग्राम उसका नाम दिखाइए, ठीक है। आसान है। पार्ट्स के बारे में मैंने आपको बताया भी, और नहीं भी अगर आपको समझ में आया तो सारे पार्ट्स के नाम लिखने के लिए भी देता है। अगर अच्छे मार्क्स के क्वेश्चन आए तो सारे पार्ट्स का नाम लिखिए और समझाइए क्या क्या है। राइज, राइज क्या है समझ में आया था आपको। स्लोप थीटा क्या होती है, थीटा स्लोप का मतलब क्या हुआ, वो जो ढाल थी ना किसकी, rise upon half of span. देखिए ज़रा यहाँ पे देखिए स्लोप कहीं दिख रहा है डायग्राम में, तो स्लोप क्या है आपकी, ये स्लोप दिखाई गई, तो स्लोप कैसे पता चलेगी, अरे भाई ये राइज है ऐसे, ये राइज है और ये आधा स्पैन है, ठीक है ना। तो इसी से तो टेन थीटा लेंगे तो पता चलेगा, तो थीटा बराबर क्या होगा, टेन इनवर्स होगा, और ऐसे निकाल लेंगे, या वन बाई समथिंग करके भी निकाल सकते हैं, थीटा के फॉर्म में ना निकालें तो आपको पता चल गया कि इसकी स्लोप लगभग कितनी रखी जाती है, बीस से साठ डिग्री स्लोप रखी जाती है, और slope theta is equal to rise upon half of span. Pitch जो होता है वो राइज अपॉन स्पैन लिया जाता है। पिच एक फिनोमिना है, मतलब ये आपको दिखेगा नहीं, ये हाफ स्पैन ना लेकर के फुल स्पैन से डिवाइड करते हैं। तो पिच जो होता है उसको ऐसे मत सोचिएगा कि मुझे स्लोप के फॉर्म में दिखेगा, वो भी एक तरह का स्लोप है, लेकिन वो राइज अपॉन स्पैन होता है, पूरा स्पैन लिया जाता है, ठीक है। वो एक दिखाने का तरीका होता है कि इतने मीटर स्पैन के लिए इतना हाइट उठाया गया है, ठीक है। तो कई लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं, तो पिच और स्लोप में कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। स्लोप का मतलब हुआ वो जो थीटा के फॉर्म में रहेगा, लेकिन पिच हमेशा कितने में कितने के फॉर्म में रहेगा, लाइक वन इन समथिंग के फॉर्म में, इस टाइप से रहेगा, ठीक है। अब एक टर्म आता है प्रिंसिपल राफ्टर और एक टर्म इसमें कॉमन राफ्टर जो मैंने लिखा नहीं है, ठीक है। तो प्रिंसिपल राफ्टर का मतलब बंधु होता है, अच्छा बाकी पढ़ लेते हैं, बात करते हैं उसके बारे में। टाई बीम क्या आपने समझ लिया, किंग पोस्ट वो बीच में सीधे जो गया था ना, बिल्कुल बीच में वर्टिकल मेंबर, वो किंग पोस्ट था। क्वीन क्वीन पोस्ट क्या होता है, ये लार्जर मेंबर के लिए बीच में लगाए जाते हैं, ठीक है। स्ट्रट क्या है, इंक्लाइंड कंप्रेशन मेंबर। रिच क्या है आपने समझ लिया, और लास्ट में ये परलिन क्या है ये भी आपने समझ लिया, ये परलिन क्या है आपने ये भी समझ लिया। और ब्रेसिंग मैंने अभी समझाई थी, ब्रेसिंग मतलब जब बांध दिया जाता है उनको अलग अलग तरीके से तब। तो मैं फटाफट इस डायग्राम में सबकी बात कर लेता हूँ, डायग्राम में कौन क्या क्या है। तो मैंने आपको अभी भी बताया कि देखिए ये जो मेन राफ्टर है ना, ये यहाँ पे सॉरी ये जो ये डार्क वाला लाइन दिख रहा है ये आपका प्रिंसिपल राफ्टर है, लेकिन कई बार इसके ऊपर छोटे-छोटे राफ्टर भी लगाए जाते हैं। जैसे आपको मैंने, मैंने जैसे सीट लगानी, ये परलिन लग गया, परलिन जैसे मतलब प्रिंसिपल राफ्टर के ऊपर आपने परलिन लगा दिया, ठीक है, परलिन लगा दिया। और परलिन के बाद जैसे ये आपने परलिन लगाया और परलिन के बाद कुछ छोटे राफ्टर इस डायरेक्शन में आपने लगा दिए ऐसे ऐसे परलिन के ऊपर, छोटे मतलब समा इसी दिशा में लगेंगे, जिस जिस दिशा में मेन प्रिंसिपल राफ्टर है उसी दिशा में जो कॉमन राफ्टर है वो भी लगते हैं, लेकिन उनकी लंबाई कम होती है, उनको रख करके उसके ऊपर भी सीट डाली जा सकती है। तो कॉमन राफ्टर रहे वो ज़रूरी नहीं है, लेकिन प्रिंसिपल राफ्टर का रहना क्या है, ज़रूरी है। अब किंग पोस्ट क्या था, तो मैंने बताया था ये जो बीच वाला पार्ट है, देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ किंग पोस्ट, क्वीन पोस्ट इसमें है नहीं। क्वीन पोस्ट होता तो कैसे होता, वो ये वर्टिकल मेंबर जो होता वो क्वीन पोस्ट होता है। ये कब किया जाता है, जब स्पैन काफ़ी ज़्यादा हो और ऐसे कई काफ़ी दूरी तक फैला हो, तो कई सारे ऐसे वर्टिकल मेंबर बनाए जाते हैं जिनको क्वीन पोस्ट कहते हैं। ठीक है, सारा अच्छे से देख लीजिए, डायग्राम बहुत ईजी है, बना देंगे तो आराम से एग्जाम में आपको नंबर मिल जाएगा। ठीक है, सारा ये कंप्लीट हो गया। लेकिन अब इसमें से कई बार टाइप्स ऑफ पूछ देता है कि ट्रस कितने टाइप की होती है। ठीक है, तो टाइप में कुछ नहीं है, स्पैन पर डिपेंड करता है, और कुछ लोगों ने अलग-अलग तरीके की ट्रस बनाई, उसका बनावट चेंज करते गए। कुछ लोगों ने अपने नाम के आधार पे ही उनका नाम भी रख दिया ट्रस का। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए कुछ ट्रस के नाम दिए गए हैं और उनका डायग्राम दिया गया। तो आपसे देखिए, अब मैं एग्जाम की बात करता हूँ, यहाँ पे थ्योरेटिकल है, आप जानते हैं नंबर उठाना और ज़्यादा आगे इसका कोई खास यूज नहीं मिलने वाला है आपको। तो हमेशा जान लीजिए कि जब ट्रस की बात करते हैं हम लोग, तो हम लोग देखिए ये छः मीटर के स्पैन तक है किंग पोस्ट। किंग पोस्ट में देखिए क्वीन वाला पार्ट दिख रहा है, नहीं दिख रहा है, केवल मिड वाला पार्ट दिख रहा है। तो ये किंग पोस्ट है जो मैंने ऊपर बनाया था अभी, ठीक है, पैनल ज्वाइंट सब कुछ सब कुछ उसमें बताया है। यहाँ क्वीन पोस्ट है, देखिए इसमें किंग पोस्ट नहीं दिख रहा होगा, वो बीच वाला रॉड सीधा नहीं दिख रहा होगा, लेकिन वो साइड साइड में दो वर्टिकल दिख रहे होंगे, तो ये क्वीन पोस्ट है। अब ये फिंक ट्रस है, फिंक ट्रस देखिए ये जो फिंक ट्रस है वो फिंक के नाम पर है, ठीक है, फिंक ने अपने नाम पर इनको बनाया था। और स्पैन का अलग-अलग के हिसाब से इनका इनका देखिए ये जो किंग पोस्ट है वो छः मिली, मिलीमीटर नहीं वो मीटर है, छः मीटर तक के लिए है। ये देखिए यहाँ पे लिखा गया ना छः मिलीमीटर। इसी तरह ये लिखा है छः से नौ मीटर स्पैन बड़ा होगा। फिंक ट्रस जो होगा वो नौ से बारह मीटर, और इसी तरीके से स्पैन बढ़ता जाएगा और ट्रस अपने, अ, ट्रस जो है वो बनाई जाएगी। जैसे छः से बारह मीटर के लिए जो हो पैनल फोर पैनल ट्रस है, और इसी तरीके से फ़ैन का ट्रस है, हो सिक्स पैनल ट्रस है। सिक्स पैनल का मतलब देखिए, फोर पैनल का मतलब हुआ देखिए एक पैनल, दो पैनल, तीन पैनल और चार पैनल, ठीक है। इसी तरीके से देखिए यहाँ पर, यहाँ तो काउंटिंग खुद ही कर दिया गया, एक दो तीन चार पाँच और छः पैनल हो गए, तो टोटल सिक्स पैनल ट्रस है। पैनल मैंने क्या बताया था, एक परलिन से दूसरे परलिन के बीच की दूरी, और ये काफ़ी बड़े स्पैन पर देखिए इसमें कई सारे किंग पोस्ट वाले काम हुए, एक दो वर्टिकल हुए, तीन, एक किंग पोस्ट भी इसमें मिला है। इस इन टाइप इस टाइप की ट्रस ना नाम तो होए ने अपने आधार पे दिया है, लेकिन एक तरह की कंबाइंड ट्रस के अंतर्गत आती हैं ये सब। इसी तरीके से ये सब वर्टिकल मेंबर देखिए इसमें कई सारे हैं, ठीक है। तो इनको आप इस तरीके से समझते जाइएगा कि इनका डायग्राम छोटा-छोटा देख करके इनका नाम याद कर ले, केवल एग्जाम के, मैं लास्ट में लेक्चर क्यों दे रहा हूँ, ताकि एग्जाम में आपको याद रहे। देखिए इसी तरीके से कंपाउंड फिंग ट्रस है, फिंग ट्रस में कंपाउंड हो गया है, फिर प्रै ट्रायंगुलर ट्रस हो गया आपका, नॉर्थ लाइट ट्रस हो गया। नाम देखिए ये मुझे भी नहीं याद है, मैं अगर आपकी जगह एग्जाम दे रहा होता तो मैं केवल इनको लास्ट डे देख लेता, कुछ दो चार डायग्राम पूरे मत याद करिए कि जितने दस बारह पंद्रह सब मत, लेकिन चार पांच आपको क्लियरली पता हो और उनके डायग्राम पता हो, ठीक है। तो I hope आपको यहाँ से सारी चीज़ें समझ में आ गई। लास्ट डे इतने टाइप के ट्रस बने हुए हैं और सारे ट्रस में एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि वो सारे ट्रायंगुलर ही रहेंगे, उसमें सारा का सारा फ्रेम, कोई भी ऐसा फ्रेम नहीं होगा जो एक क्वाड्रिलेटरल बनाए, मतलब सारा का सारा ट्रायंगल ही बनाएगा। इस ये ट्रस की मेन परिभाषा है। तो I hope आपको सारा ये प्रॉब्लम समझ में आ गया होगा कि ट्रस कितने टाइप की होती है, ठीक है। अब टाइप के बाद वैसे तो देखिए ट्रस में ना मैंने बताया कि परलिन एकमात्र ऐसा मेंबर है जिस पर बेंडिंग मोमेंट आता है, बाकी सब पर अलग अलग लोड आते हैं। तो इस वजह से परलिन के डिजाइन से भी क्वेश्चन एक आध बार उसके स्टेप आए हुए हैं, न्यूमेरिकल नहीं आएगा कभी ट्रस से, लेकिन स्टेप आया हुआ है। मैं उस पर अभी इसलिए फोकस नहीं कर रहा हूँ क्योंकि उसके लिए थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल पार्ट है और वो आने का चांस भी बहुत कम रहता है एग्जाम में, रेयरली है, या तो फिर आपको ऑप्शन मिल जाएंगे। लेकिन ट्रस से अगर कोई क्वेश्चन सबसे ज़्यादा आया है तो वो है उसका डायग्राम बनाना पहला चीज़, और दूसरा चीज़ उससे क्या आया है डायग्राम के अलावा उस पर छतों पर भार का निर्धारण, ठीक है। वो भार का निर्धारण कैसे, मैं वो वो पॉइंट से केवल उठाया हूँ जो ट्रस से मोस्ट इंपॉर्टेंट थ्योरी है, ठीक है। तो भार के कारण की मैं अगर बात कर लूँ यहाँ पे, ध्यान समझिएगा ज़रा क्या क्या है। छत कैंचुओं पर निम्न भार आते हैं, यहाँ पर लिखा गया है कौन कौन से है। डेड लोड है, लाइव लोड है, विंड लोड है और स्नो लोड है। ये चार तरह के लोड होते हैं। एक तो अचल भार मतलब खुद का उसका या उस पर आने वाले जो लोड पड़े हुए हैं सीट्स वगैरह का, सेल्फ लोड, सब अचल भार में है। चल भार मतलब, चल भार का मतलब होता है जो उसके ऊपर चलने फिरने वाले लोड हैं, जो कि छत पर अप्रोच है कि नहीं उस पर डिपेंड करता है। वायु भार वो हमेशा लगता है, हमेशा ध्यान रखिएगा कभी भी लोड अगर एक विंड लोड ले रहे हैं तो फिर अर्थक्वेक लोड नहीं लिया जाता है, और अगर अर्थक्वेक लोड ले रहे हैं तो विंड लोड नहीं लिया जाता है। ये कॉन्सेप्ट होता है लोड के कॉम्बिनेशन का। तो यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, पढ़ लीजिएगा इसको, इतने तरह के लोड कैंचियों पर आते हैं। पूछता है कि छत कैंची पर आने वाले भारों को समझाइए और उनके कम कॉम्बिनेशन को समझाइए कि छत पर क्षति पहुंचाने वाले भारों की क्या क्राइटेरिया है, क्या उनका कॉम्बिनेशन है। अभी समझ में आ जाएगा कि मैं क्या कह रहा हूँ। कॉम्बिनेशन का मतलब होता है सारे भार एक साथ नहीं लिए जाते हैं, कुछ को एक साथ रख रख के देखा जाता है, उनका एक कॉम्बिनेशन बनाया गया। देखिए छत पर स्थायी पदार्थों का भार अचल भार कहलाता है, ये सब चीज़ें समझाया गया है, आप इनको पढ़ लीजिएगा। मैं इसी तरह इसको रोक करके वीडियो को इनको फटाफट पढ़ लीजिएगा, ये आपकी बुक से ही लिया गया है हिंदी माध्यम की, ठीक है। अब यहाँ पर देखिएगा एक लाइन लिखी हुई है, फटाक से नीचे सब लोग देख लें कि कैंची यानी ट्रस के अभिकल्पन के लिए उपरोक्त भारों के लिए कैंची का विश्लेषण किया जाता है। कैंची मतलब ट्रस, और सभी मेंबर्स में अवयवों में प्रत्येक भार के कारण उत्पन्न प्रतिबलों के मान अलग अलग ज्ञात किए जाते हैं।
कैंची के लिए ये, ये क्वेश्चन आया हुआ है एग्जाम में। कैंची के लिए सर्वाधिक, सर्वाधिक विनाशकारी यानी मोस्ट डिस्ट्रक्टिव स्थिति जानने के लिए उपरोक्त भारों को निम्न प्रकार संयुक्त यानी कॉम्बिनेशन ऑफ लोड्स किया जाता है, ठीक है। मतलब कॉम्बिनेशन ऑफ लोड्स का मतलब क्या होता है मैं आपको समझा दे रहा हूँ। लोड का यही है कॉम्बिनेशन, पहला कॉम्बिनेशन लिया जाता है अचल भार प्लस चल भार का, यानी डेड लोड और लाइव लोड को आपस में जोड़िए। फिर दूसरा है डेड लोड और प्लस विंड लोड को आपस में, अच्छा विंड लोड लिखा है और यहाँ पर देखिए डेड लोड के साथ या तो विंड लोड या तो अर्थक्वेक लोड, कोई एक लोड उसमें जोड़ेंगे जो ज़्यादा हो, ठीक है। कोई एक ले लिए तो दूसरा नहीं लेना है आपको फिर, ठीक है। ये कॉम्बिनेशन क्यों ऐसा है तो इसके बारे में चर्चा मत करिए, क्योंकि ये डिजाइनर इंजीनियर्स बना के देते हैं, इस पर आपको सवाल नहीं करना, उन्होंने कहा है इसलिए करना है, कोड ने बोला है इसलिए करना है, ठीक है। ये आपके अनुभवों, ये अनुभवों से आया है, ये आप नहीं समझ पाएंगे। और तीसरा चीज़ जो होता है वो अचल भार और हिम भार, डेड लोड और स्नो लोड। तो ऐसे क्षेत्र जहाँ पर स्नोफॉल ना हो रहा हो, स्नोफॉल मतलब अब हर कोई शिमला में थोड़ी रहा है हिल स्टेशन पे वहाँ पे स्नोफॉल हो रही हो, तो जब स्नोफॉल नहीं होता है तो फिर लोड निकालने के लिए, अरे भाई किसी भी चीज़ का आप जब डिज़ाइन करते हैं तो इसी पर तो डिज़ाइन होता है कि उस पर लोड कैसा आ रहा है। तो हमेशा अगर स्नो जोन में नहीं है आप, ठीक है, तो हमेशा आप क्या करेंगे, चल भार और अचल भार को आपस में जोड़ेंगे तो कुछ वैल्यू आएगी, फिर अचल भार और वायु भार या भूकंप भार को जोड़ेंगे तो कोई वैल्यू आएगी, इन दोनों में जो ज़्यादा होगा वो वैल्यू पर आप डिज़ाइन कर देंगे। लाइक दोनों जोड़ करके ये जो ये ऊपर वाला जो है वो आपका मान लीजिए सौ किलो न्यूटन आया और ये वाला जो है नब्बे किलो न्यूटन, तो कितने के लिए डिज़ाइन किया जाएगा उस ट्रस को, सौ किलो न्यूटन के लिए। और इसी तरीके से अगर कहीं स्नो जोन में अगर आप हैं तो केवल फिर स्नो जोन में आपको क्या करना पड़ेगा, तब स्नो जोन के लिए पहला लेंगे आप और तीसरा लेंगे, इन दोनों में आप जो ज़्यादा आएगा उसके लिए डिज़ाइन किया जाएगा, ठीक है। नीचे यही सब बातें लिखी गई हैं कि जब हिम भार पर विचार किया जाए ये वो, इसको आप डिटेल में पढ़िएगा, जो मैंने समझाया वही बातें इसमें लिखी गई हैं। तो ये भी एक क्वेश्चन बनता है कि कैंची पर आने वाले भारों का बताइए और उस पर जो सबसे मोस्ट डिस्ट्रक्टिव लोड होते हैं उनके बारे में समझाइए, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो बस इस पॉइंट ऑफ व्यू से समझिएगा, क्योंकि न्यूमेरिकल ज़्यादा हैं लेकिन उन वो फिर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से लेंदी हैं, तो मैं अगर कभी फिर अगले सेमेस्टर के लोगों को शायद वो न्यूमेरिकल मिल पाए मैं पढ़ा भी दूंगा। और इजी है, ऐसा नहीं कि कठिन है या बहुत हार्ड है, इस वजह से नहीं छोड़ा हूँ, बस मैं और सब्जेक्ट इसलिए कवर करने का प्रयास कर रहा हूँ ताकि DSMS मैंने सफिशियंट पढ़ा दिया है आपको, जितना पढ़ाया हूँ ऑप्शन मिलेगा आपको, आप जो सोच रहे हैं ना सबका ऑप्शन मिलेगा। अब एक टॉपिक इसमें कॉलम बेस का रह गया है, उसको भी पढ़ा दूंगा तो थ्योरेटिकल पार्ट आपके पूरी तरीके से कंप्लीट हो जाएंगे। जिन लोगों को मैसोनरी वाले पार्ट में बार बार लग रहा है कि सर मैसोनरी हम लोग का नहीं पढ़ाएंगे, मैसोनरी सिलेबस से हटा दिया गया है।
अब मैं एक चीज़ के लिए बार बार कहूँगा कि इस बार पहली बार ऐसा है कि पैटर्न में बदलाव हुआ है। बोर्ड वाले अगर सिलेबस कुछ दे करके क्वेश्चन पेपर कुछ बनाए तो उसके लिए तो Ashwini Sharma जिम्मेदार नहीं है, लेकिन मैं जो सिलेबस दिखाऊँ उसमें मैसोनरी का जिक्र नहीं किया गया। पहले आता था, आप पुराना पेपर उठा के देख रहे होंगे, आपका दिमाग ख़राब होगा, इसलिए मैं कह रहा हूँ कि पुराने पेपर को मत देखिए, जो नया सिलेबस है मैं उसके अकॉर्डिंग चल रहा हूँ, तो भरोसा रखिए। लेकिन अगर आपकी फिर भी डिमांड है तो मैसोनरी मुझे पढ़ाने में दो दिन नहीं लगेंगे, एक, एक लेक्चर कंप्लीट कराऊंगा, पूरा मैसोनरी ख़त्म करा दूंगा मैं एक घंटे डेढ़ घंटे में। और वो बहुत वो पार्ट नहीं जिसका आप लोगों ने इतना हवा बना लिया है। फिलहाल इस वीडियो को मैं वहीं विराम देता हूँ। ये ट्रस का कंप्लीट लेक्चर है, इसको अगर आपने पढ़ लिया तो ट्रस आपका कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक इंतजार करिए, वीडियो को शेयर सब्सक्राइब करिए ताकि हम लोग मोटिवेट होते रहें थोड़ा सा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।